नमस्कार साथियों, अभी हाल ही में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया द्वारा एक वैकेंसी रिलीज़ की गई है। फिफ्टीन हंड्रेड वैकेंसी हैं और काफ़ी अच्छी पोस्ट के लिए की गई है। लोकल बैंक ऑफिसर इसका नाम दिया है। तो ये वैकेंसी IBPS PO या IBPS RRB scale one से कैसे डिफरेंट हैं और क्यों ये वैकेंसी IBPS PO से अच्छी हैं? तो सबसे पहला तो डायरेक्ट यूनियन बैंक रिक्रूट कर रहा है, तो आपको ये भी पता है यूनियन बैंक में ही आपको पोस्टिंग मिलेगी। सबसे इम्पोर्टेंट ये चीज़ है जो हर आदमी चाहता है, ये गवर्नमेंट बैंक तो मिले ही हमें वहाँ पोस्टिंग हो, और इसके अलावा हमारी जो पोस्टिंग हो हमारी होम पोस्टिंग हो, होम डिस्ट्रिक्ट में हमें हमारी पोस्ट मिले। तो ये बाकी बैंक में नहीं है। अगर आप IBPS PO के थ्रू जाते हैं तो वहाँ पे ऐसा कोई क्लॉज नहीं है। तो एक डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है यूनियन बैंक द्वारा लोकल बैंक ऑफिसर की, इसमें आपको होम पोस्टिंग दी जाएगी। मतलब मेन पर्पज़ है होम डिस्ट्रिक्ट में तो आपको मिलना ही नहीं है। मान लीजिए आप राजस्थान के रहने वाले हैं, उसमें भी आप कोटा के रहने वाले हैं, तो आपकी जो पोस्टिंग है पहली प्रेफरेंस कोटा ही मिलेगी। इनकेस कोटा में नहीं है तो उसके आसपास जो डिस्ट्रिक्ट बनते हैं, बूंदी है, बारां है, वहाँ आपको पोस्टिंग दी जाएगी। और इसमें ये ज़रूर पक्का है कि आपका राजस्थान से बाहर आपको पोस्टिंग नहीं मिलेगी। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और ये इसमें जो ग्रेड देखा जाए, आप सोचें IBPS PO से हो सकता है अच्छी ना हो, बिल्कुल जो स्केल वन की वहाँ रिक्रूटमेंट है, जो पे वहाँ पे है सैलरी का वही यहाँ पे है। अड़तालीस हज़ार जो बेसिक पे मिलता है वही है, जो आपकी ग्रॉस सैलरी लगभग एट्टी थाउजेंड के करीब बन जाएगी इसमें। तो बात कर लेते हैं वन बाय वन क्या है इस वैकेंसी में और ये क्यों अच्छी है local bank officer in union bank. तो ये सेम पोस्ट पहले एसबीआई भी निकालता था, एसबीआई में सीबीओ करके आती है, circle based officer, union bank ने लोकल बैंक ऑफिसर नाम दिया है। तो सबसे अच्छा जो सबसे बड़ा फ़ायदा मैं बता ही चुका हूँ, इसमें आपको होम पोस्टिंग मिलेगी। जिस भी आप स्टेट से इस फॉर्म को भरते हैं उस स्टेट में आपको होम पोस्टिंग दी जाएगी। और इसमें जैसा कि आप जानते होंगे जो क्लर्क का पेपर होता है, क्लर्क के पेपर के बाद एक एलपीटी टेस्ट होता है, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, वही सेम टेस्ट, टेस्ट यहाँ पे भी है। इससे ये फ़ायदा मिलेगा जो कंपटीशन ऑल ओवर इंडिया से आ रहा था वो एक स्टेट तक सीमित है। मान लीजिए आप उड़ीसा में हैं तो वहाँ लोकल लैंग्वेज उड़िया चलती है, तमिलनाडु में वहाँ तमिल चलती है, हैदराबाद तेलुगु, तो जो भी स्टेट है वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है अगर आपको आती है तो आप एग्ज़ाम फिल कर पाएंगे। तो इससे ये फ़ायदा है। अगर आप किसी ऐसी स्टेट से आते हैं या एक प्रॉपर लैंग्वेज है स्टेट की, तो वहाँ आपको वो कंपटीशन नहीं देखने को मिलेगा, तो ओवरऑल कट ऑफ कम ही जाएगा। बात कर लेते हैं वन बाय वन इसमें क्या क्या notification है। तो इसका notification स्टार्ट हो चुका है चौबीस तारीख से, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इसकी लास्ट डेट है। इसके अलावा वैकेंसी मैं बता ही चुका हूँ फिफ्टीन हंड्रेड है। इसके अलावा सिंगल पेपर है इसका, वही पेपर जैसा मेंस का होता है, क्वांट है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, कंप्यूटर है, जीके, सेम पैटर्न है, सेक्शनल टाइमिंग है, सेक्शनल मार्क्स हैं।
इसके अलावा इसमें डिस्क्रिप्टिव का भी पेपर है। हालांकि डिस्क्रिप्टिव क्वालिफाइंग है या नहीं है वो इसमें क्लियर मेंशन नहीं किया गया, पर डिस्क्रिप्टिव पेपर है। इसके अलावा सैलरी मैं बता ही चुका हूँ, फोर्टी एट थाउजेंड बेसिक रहेगा, तो आपकी जो ग्रॉस सैलरी रहेगी वो एट्टी के करीब बन जाएगी। अपार्ट फ्रॉम that vacancy, इसमें एक और चीज़ है, आप इसकी जो वो मतलब एग्ज़ाम फॉर्म भरेंगे तो आप किसी भी स्टेट से भर सकते हैं, आपकी कोई भी लोकेशन हो, आप फॉर्म एग्ज़ाम देने कहीं भी जा सकते हैं, उससे कोई इशू नहीं है। उसके बाद जो इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट होंगे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। वन बाई थ्री का रेशो रहता है, एक सीट पे तीन बंदों को बुलाया जाएगा। इसके अलावा <clears throat> लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, अगर आपके टेंथ या ट्वेल्थ में एक सब्जेक्ट है, मान लीजिए कोई आप हिंदी भाषी देश से हैं, राजस्थान में जैसे हिंदी है, तो अगर आपका हिंदी टेंथ या ट्वेल्थ में आपने कर रखा है तो आपका एलपीटी भी नहीं होगा। इसके अलावा एज क्राइटेरिया इसमें minimum twenty, maximum thirty, education qualification वही है ग्रेजुएशन, सब कुछ IBPS PO जैसा है। इसमें जो सबसे बड़े और अच्छे जो फ़ायदे हैं, एक तो इसमें प्रीलिम्स नहीं है, आप डायरेक्ट मेंस देंगे। अगर आप मान लीजिए क्वांट रीजनिंग, क्योंकि जो IBPS PO का जो प्रीलिम्स है वो स्पीड पर रहता है और जो मेंस रहता है वो आपकी नॉलेज पर रहता है। क्योंकि मान लीजिए आपका जीके अच्छा है, आप सालों से पढ़ रहे हैं, लेकिन आपको प्री नहीं निकल पा रहा है, तो आपकी जीके का टेस्ट ही नहीं दे पा रहे हो आप। तो ये यहाँ पर फ़ायदा है, आप डायरेक्ट मेंस देंगे, डिस्क्रिप्टिव अगर आपका अच्छा है तो वहाँ भी आपको फ़ायदा मिलेगा और सीधे आप इंटरव्यू दे सकते हैं। इसके अलावा एज क्राइटेरिया बता ही दिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन वही है, ग्रेजुएशन, फुल टाइम ग्रेजुएशन होना चाहिए, आ, मतलब जो पार्ट टाइम चलता है वो इसमें अलाउड नहीं है। और बाकी सारी डिटेल मैं बता ही चुका हूँ, स्क्रीन पे भी देख सकते हैं आप। इसके अलावा कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। Thank you.